हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम 16 दिसंबर को हुए Ctet 2021 paper 1 के ईवीएस के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन आया था, कुडुक कहाँ के लोगों की बोलचाल की भाषा है? तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, झारखंड। कुडुक झारखंड के लोगों की बोलचाल की भाषा है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आपका दूसरा क्वेश्चन डायरेक्शन बेस्ड आया था। तो आपका क्वेश्चन दिया गया था, आपका घर एक्स पर स्थित है जहां आपका विद्यालय वाई पर स्थित है। यद्यपि आपका विद्यालय ठीक सामने है, परंतु बीच में व्यस्त राजमार्ग होने के कारण आप सीधे नहीं जा सकते हैं, इसलिए आप पहले ठीक उत्तर में 100 मीटर दूर जाते हैं, फिर ठीक पश्चिम में 75 मीटर लंबा सुरंग पथ पार करते हैं और अंत में आप 100 मीटर दूरी पर ठीक दक्षिण में वाई पर अपने विद्यालय पहुंचते हैं। वाई पर विद्यालय के सापेक्ष एक्स पर आपका घर कहाँ स्थित है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, 75 मीटर ठीक पूर्व में। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, कोई रेलगाड़ी नागरकोइल से 5 जून 2020 को प्रातः 4:15 बजे स्टेशन छोड़कर 7 जून 2020 को प्रातः 3:15 बजे गांधीधाम पहुंचती है। रेलगाड़ी द्वारा चली गई दूरी 2640 किलोमीटर है। यात्रा की अवधि में रेलगाड़ी की औसत चाल किलोमीटर पर घंटा में लगभग डैश है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन 56 करेक्ट हो जाएगा। आपको इसमें एवरेज स्पीड फाइंड करनी थी, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, बिहार के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन प्रारंभ करने की सबसे अच्छी अवधि कौन सी है? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अक्टूबर से दिसंबर। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, वेलक्रो का उपयोग बहुत सी चीज़ों को एक दूसरे के साथ चिपकाने में किया जाता है। निम्नलिखित में से किसने प्रकृति से प्रेरणा लेकर वेलक्रो को बनाया था? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, जॉर्ज मिंस्ट्रल। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन भारत का संघ शासित प्रदेश है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, जम्मू और कश्मीर।
आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, हमारे देश के नीचे दिए गए राज्यों में से किसमें एल्युमिनियम की खान है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उड़ीसा। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, ब्रेल लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु बने होते हैं, यह लिपि डैश पर आधारित होती है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, छः बिंदुओं। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, प्याज की फसल उगाने के लिए कई तरह के कार्य करने होते हैं, नीचे दिए गए चरणों पर विचार कीजिए और वह विकल्प चुनिए जिनमें जिसमें इन चरणों को सही क्रम में दिया गया है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए सी डी ई बी। मृदा को खोदकर नरम बनाना, उसके बाद बीज बोना, उसके बाद खरपतवार हटाना, उसके बाद प्याज को उखाड़ कर निकालना और उसके बाद प्याज के ऊपर की सूखी पत्तियों को काटना। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, हमारे देश में एक स्थान है जिसे शीत मरुस्थल कहते हैं, यह क्षेत्र ऊंचा, सूखा और समतल है, यह क्षेत्र कहाँ स्थित है? आपका टेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, लेह लद्दाख। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, नीचे दिए गए फलों और सब्जियों में से उन्हें चुनिए जिनमें बीज होते हैं। करेला, खीरा, चीकू, भिंडी, प्याज, नाशपाती, आलू, टमाटर। तो आपका इलेवेंथ का करेक्ट ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, करेला, खीरा, चीकू, भिंडी, नाशपाती और टमाटर। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, नीचे दिया गया कौन सा जंतु भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है? यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं में सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं से उल्टे लटककर सोकर बिताता है और उसी वृक्ष की पत्तियों को खाता है। इस जंतु की औसत आयु चालीस वर्ष है तथा अपने पूरे जीवन में यह मुश्किल से आठ वृक्षों पर ही घूमता है। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, स्लॉथ। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, हमारी पृथ्वी ग्लोब की भांति गोल है, वास्तव में पृथ्वी पर ऊपर या नीचे कुछ नहीं होता, यह सब सापेक्ष है। हम भारत के लोग वास्तव में पृथ्वी के पृष्ठ पर नीचे दिए गए जिस देश के लोगों के सापेक्ष उल्टे खड़े हैं वह देश कौन सा है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अर्जेंटीना। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, अपने खेतों से अधिक उपज प्राप्त करने के लिए कोई इन, कोई किसान उर्वरकों और कीटनाशकों का आधिक्य में उपयोग करके खेतों में बार बार धान की फसल उगा रहा है। इस नित्य प्रयोग से उसके खेतों की मिट्टी डैश बन जाएगी। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। अंततः किसी भी फसल को उगाने के लिए अनुपयुक्त। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा समूह ईवीएस पाठ्यक्रम में सुझाई गई छह थीमों में से चार को सही ढंग से प्रस्तुत करता है? तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, परिवार और दोस्त, पानी, भोजन और यात्रा। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, शिक्षार्थी के पोर्टफोलियो बनाने के लिए अच्छे तरीके क्या हैं? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, सी और डी। एक विशिष्ट कारण के आधार पर पोर्टफोलियो में शामिल किए जाने वाले काम का चयन करना, छात्र से अपने काम का चयन करवाना और उसको अपने पोर्टफोलियो में शामिल करवाना, एक समय अवधि में छात्रों के कामों के विभिन्न स्तरों को एकत्र करना। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा ईवीएस के पाठ्यक्रम के बारे में सही है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। ईवीएस का पाठ्यक्रम विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा का एकीकरण है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस शिक्षक अपने शिक्षार्थियों को पड़ोस में इस्तेमाल इस्तेमाल होने वाले विभिन्न ईंधनों पर एक सर्वेक्षण करने को कहता है। इस सर्वेक्षण के संचालन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कौशल विकसित की जा सकती है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रिकॉर्डिंग और सुनने के कौशल। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, सीखने के लिए सतत आकलन के आवश्यक तत्व क्या हैं? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, केवल बी और सी। इसे सीखने की स्थिति में निहित किया जाना चाहिए। यह शिक्षकों को उनकी शिक्षण अधिगम विधि को समायोजित करने की गुंजाइश प्रदान करता है। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, कुणाल ने कपड़ों की बंधेज की रंगाई पर कार्यशाला करने के लिए अपने विद्यालय में एक स्थानीय कारीगर को आमंत्रित किया। स्थानीय कारीगर को आमंत्रित आमंत्रित करने के उद्देश्य निम्नलिखित में से इसके अतिरिक्त हैं। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, शिक्षार्थियों को स्थानीय भाषा सीखने में मदद करना। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, मेहर के पास कक्षा में कुछ विद्यार्थी हैं जो प्राकृतिक आपदा के कारण अपने मूल स्थान से विस्थापित हो गए हैं और उन्हें विद्यालय वातावरण में समायोजित करने में समस्या है। एक ईवीएस शिक्षा के रूप में आप, तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। उन्हें अन्य शिक्षार्थियों के साथ बातचीत करने में मदद करेंगे और उनकी कहानियों को भी साझा करेंगे।
आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, संसाधन के रूप में समुदाय का उपयोग करने का तर्क यह है कि, तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। समुदाय की अपनी बच्चों के अधिगम में हिस्सेदारी होती है और इसमें उन्हें शामिल होने की ज़रूरत है। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, आरोही ने अपने शिक्षार्थियों को अपनी कक्षा का मानचित्र खींचने बनाने को कहा। यह क्रियाकलाप डैश का विकास करने में सहायक होगा। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अभिविन्यास और सापेक्ष स्थिति की समझ। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से क्या पाठचर्या के विकास के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत नहीं है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, परीक्षा को आसान बनाना। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, ईवीएस में शिक्षार्थियों के आकलन करते समय बचना होगा। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। आकलन करते समय तकनीक की भाषा, आकलन करते समय तकनीकी भाषा के उपयोग करने से। दोस्तों आप क्वेश्चन में एक बार ज़रूर ध्यान दिया करें, क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। तो इसमें पूछा गया था आकलन करते समय किससे बचना होगा, इसलिए आपका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, आकलन करते समय तकनीकी भाषा के उपयोग करने से। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, रोनाल्ड रॉस के बारे में कक्षा पाँचवीं में कहानी है जिनको 1902 में चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। जब उन्होंने सिकंदराबाद के अस्पताल में काम करते हुए यह खोजा कि मच्छर मलेरिया फैलाते हैं। उन्होंने अपने शब्दों में बताया कि कैसे उन्होंने मच्छरों का पीछा करते हुए समय बिताया, मच्छरों के पेट को खोलने के लिए उसे काटा और उसका सूक्ष्मदर्शी के नीचे अवलोकन किया। रोनाल्ड रॉस की कहानी को ईवीएस में शामिल करने का क्या उद्देश्य होगा? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए सी डी। शिक्षार्थियों को वैज्ञानिक प्रक्रियाओं के बारे में समझने में मदद करना, शिक्षार्थियों को विभिन्न खोजों के बारे में अधिक रोमांचक कहानियों को इकट्ठा करने के लिए प्रोत्साहित करना, विज्ञान के इतिहास की सराहना करना। आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, भूषण अपनी कक्षा द्वितीय की भाषा की कक्षा में थीम यात्रा को एकीकृत कला चाहते हैं। आप किस संसाधन का सुझाव देंगे जो कक्षा में संपादन के लिए सबसे उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बच्चों के यातायात पर अपने अनुभव। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, ईवीएस कक्षा में यात्रा पड़ोस में एक भिखारी लड़के के बारे में अपने अवलोकन को साझा करती है और जानना चाहती है कि उसके माता-पिता उसे स्कूल क्यों नहीं भेजते। एक शिक्षक के रूप में आप शिक्षार्थी को कैसे जवाब देंगे? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उसके अवलोकन की सराहना करेंगे और पूरी कक्षा में इस चर्चा को करेंगे।
आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, खेल और पहेलियाँ ईवीएस के शिक्षण और अधिगम के महत्वपूर्ण हिस्से हैं क्योंकि, तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, वे शिक्षार्थियों को अपने आप स्वरूप खोजने देती हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस बनाती रहूँगी। आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और चैनल को शेयर भी कर दिया करें।
आज हम ट्वेंटी दिसंबर को हुए Ctet 2021 paper one के फुल थर्टी क्वेश्चंस ईवीएस के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, which is the following methods of solid waste disposal method releases air pollutants. ठोस अपशिष्ट निपटान विधि की निम्नलिखित विधियाँ कौन सी हैं जो वायु प्रदूषकों को मुक्त करती हैं? तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, भस्मीकरण, इंक्रीनेशन।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छा लगे तो चैनल को विजिट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर ctet paper 1 और पेपर 2 के मोस्ट प्रोबेबली काफ़ी शिफ्ट के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। तो आप चैनल को विजिट कीजिए और सॉल्यूशंस चेक कर लीजिए।
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, a place which has experienced prolonged flood will cause dash of people. एक जगह जिसने लंबे समय तक बाढ़ का अनुभव किया है डैश लोगों का कारण बनेगा। तो आपका सेकंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, tapioca is another name for. Tapioca इसका दूसरा नाम है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, कप्पा। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, which of the following dish is popular in Hong Kong. निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन हांगकांग में लोकप्रिय है? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, लिंग हु फेन, लिंग हु फेन। ये सारे क्वेश्चन आपके वन टू फिफ्थ एनसीईआरटी से ही लिए गए हैं। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which type of birds beak is use to tear and eat meat. किस प्रकार के पक्षी की चोंच का उपयोग मांस को फाड़ने और खाने के लिए किया जाता है? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, झुकी हुई चोंच, हुक्ड बीक। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, a teacher has to teach grade 4 students related to quick snack in her classroom, which dish will be prepared quickly. एक शिक्षिका को अपने कक्षा में त्वरित नाश्ता से संबंधित कक्षा 4 के छात्रों को पढ़ाना होता है, कौन सी डिश जल्दी बन जाएगी? आपका सिक्स्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, भेलपूरी।
आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, the art of Pattachitra is a traditional painting oblique handicraft of which state. Pattachitra की कला किस राज्य की पारंपरिक पेंटिंग ऑब्लिक हस्तशिल्प है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उड़ीसा। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, during the pandemic doctors are advising to consume vitamin C rich food, select the group of rich in vitamin C. महामारी के दौरान डॉक्टर विटामिन सी से भरपूर भोजन करने की सलाह दे रहे हैं, विटामिन सी से भरपूर समूह का चयन करें। तो आपका एट्थ का ऑप्शन फोर्थ is correct, fourth सही हो जाएगा, ब्रोकली, स्ट्रॉबेरी और नींबू। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, which state has a common practice of jhum cultivation. किस राज्य में झूम खेती की सामान्य प्रथा है? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मिजोरम। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, select the group of harvest festivals celebrated in South India. दक्षिण भारत में मनाए जाने वाले फसल उत्सवों के समूह का चयन करें। तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ओणम, पोंगल, उगादी और विशु। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, Warli tribe is well known for Warli art which is made by using. Warli जनजाति वारली कला के लिए प्रसिद्ध है जिसका उपयोग करके बनाया गया है। आपका इलेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, गाय का गोबर और मिट्टी, काउडंग एंड अर्थ। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, from which of the following group of states in India tropic of Cancer passes. Bharat में निम्न में से किस राज्य समूह से कर्क रेखा गुजरती है? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, छत्तीसगढ़, गुजरात, झारखंड। भारत के आठ राज्यों से टोटल कर्क रेखा आपकी गुजरती है, जिनमें से ये तीनों तीन का समूह आपको गिवन है। बाकी पांच कौन से हैं उन्हें भी आप याद करिए। आपका थर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, Ajay is in Bhopal and he went to he wants to attend conferences in Gangtok and Puducherry. What is the position of Gangtok and Puducherry from where Ajay is? Ajay is. Ajay Bhopal में है और वह गंगटोक और पुडुचेरी में सम्मेलनों में भाग लेना चाहता है। गंगटोक और पुडुचेरी की स्थिति क्या है जहाँ से अजय है? तो आपका थर्टीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व, north east and south east.
आपका फोर्टीन क्वेश्चन आया था, which is the smallest migratory bird to travel from Arctic region to India. Arctic क्षेत्र से भारत की यात्रा करने वाला सबसे छोटा प्रवासी पक्षी कौन सा है? तो आपका फोर्टीन का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, लिटिल स्टिंट। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, Ronnie plans to travel from Italy to India. His friends asked him to bring the special Italian cheese. What technique would be the best way to preserve the cheese and bring it to India? रान रोनी की इटली से भारत की यात्रा करने की योजना है। उसके दोस्तों ने उसे स्पेशल इटालियन चीज़ लाने को कहा। पनीर को संरक्षित करने और उसे भारत लाने का सबसे अच्छा तरीका कौन सी तकनीक होगी? तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, वैक्यूम पैकिंग। वैक्यूम पैकिंग। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, during online classes how will an EVS teacher teach visually challenged student. Online कक्षाओं के दौरान एक ईवीएस शिक्षक नेत्रहीन छात्रों को कैसे पढ़ाएगा? तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, बी और सी। ध्वनि संदेश साझा करके, बहुत सारे मौखिक स्पष्टीकरण का उपयोग करके, सहकर्मी स्पष्टीकरण द्वारा। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, for catering to the educational needs of hearing impaired children a teacher can modify her online teaching by. श्रवण बाधित बच्चों की शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक शिक्षिका अपने ऑनलाइन शिक्षण को निम्न द्वारा संशोधित कर सकती है। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी, सी और डी। ऑनलाइन कक्षा के दौरान विशेष शिक्षक का सहयोग लेना, उनके लिए विशेष रूप से ऑफलाइन कक्षा प्रदान करना, अपने वीडियो और पीपीटी में उपशीर्षक और तत्काल कैप्शन पेश करना, अधिक दृश्यों का उपयोग करना। तो आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी, सी और डी। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, in order for pre service teachers to know his oblique her values, personality, interest and aptitude they will use. सेवा पूर्व शिक्षकों को उनके मूल्यों, व्यक्तित्व, रुचि और योग्यता को जानने के लिए वे उपयोग करेंगे। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सेल्फ असेसमेंट टूल्स। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, an EVS teacher has decided to give a home activity for students to understand the process of germination. Which among the following is the most suitable activity. एक ईवीएस शिक्षक ने अंकुरण की प्रक्रिया को समझने के लिए छात्रों के लिए घरेलू गतिविधि देने का फैसला किया। निम्नलिखित में से कौन सबसे उपयुक्त गतिविधि है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मूंग के अंकुरित अंकुरों का अवलोकन, observation of germinating sprouts from moong.
आपका ट्वेंटी क्वेश्चन आया था, an EVS teacher asked her third grade students to put a food feeder on their terrace or open area. She then asked them to prepare a data sheet of different birds that visit their feeding spot. The objective of this activity is to. एक ईवीएस शिक्षिका ने अपनी तीसरी कक्षा के छात्रों को अपनी छत या खुले क्षेत्र में खाने का फीडर रखने के लिए कहा। फिर उसने उनसे विभिन्न पक्षियों की एक डेटा शीट तैयार करने के लिए कहा जो उनके भोजन स्थल पर जाती हैं। इस गतिविधि का उद्देश्य है। तो आपका ट्वेंटी का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। पक्षियों की प्रजातियों और उनके भोजन की आदतों के संबंध में अवलोकन कौशल विकसित करना। Develop observation skills regarding the species of birds and their feeding habits. आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, a teacher in the class discusses the festivals of our country. Irrespective of different cultures, some festivals are common and celebrated all over the country. Which concept is he or she trying to deal with the class? कक्षा में एक शिक्षक हमारे देश के विभिन्न त्योहारों पर चर्चा करते हैं। विभिन्न संस्कृतियों के बावजूद कुछ त्यौहार आम हैं और पूरे देश में मनाए जाते हैं। वह कक्षा में किस अवधारणा को समझने की कोशिश कर रहा है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, बी, सी और डी। हमारे जीवन में त्योहारों का मूल्य, विविध संस्कृति में एकता, त्योहारों में सांस्कृतिक या क्षेत्रीय बाधाएं नहीं होती हैं। त्यौहार हमें शांति और आनंद देता है। The value of festivals in our life, unity in diverse culture. Festivals do not have the cultural or regional barriers. Festivals give us peace and pleasure. आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, a teacher in a rural school is teaching food preservation techniques. The best strategy for her will be to. एक ग्रामीण स्कूल में एक शिक्षक खाद्य संरक्षण तकनीक सिखा रहा है, उसके लिए सबसे अच्छी रणनीति होगी। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन फोर्थ इज करेक्ट. घर पर प्रचलित संरक्षण तकनीकों का निरीक्षण करने के लिए पड़ोस में एक फील्ड ट्रिप की व्यवस्था करें। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, an EVS teacher is teaching about the valley of flowers in the NCERT text book. She can use resources for teaching. एक, एक ईवीएस शिक्षक एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक में फूलों की घाटी के बारे में पढ़ा रहा है। वह शिक्षण के लिए संसाधनों का उपयोग कर सकता है।
तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए बी सी और डी। भारत का नक्शा, मधुबनी पेंटिंग, विभिन्न स्थानीय फूल, वर्कशीट। का ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, which of the following methods would be an effective way to sensitize the students of fourth grade regarding poaching during a class. कक्षा के दौरान अवैध शिकार के बारे में चौथी कक्षा के छात्रों को संवेदनशील बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि एक प्रभावी तरीका होगी? आपका सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा, अखबार की कतरन दिखाना, सोइंग न्यूज़पेपर क्लिपिंग। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, effective way to sensitize the students of EVS the issue of stereotypes in occupation is. EVS के छात्रों को व्यवसाय में रूढ़िवादिता के मुद्दों के प्रति संवेदनशील बनाने का प्रभावी तरीका है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, नुक्कड़ नाटक। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, to achieve the goals of environment education the curriculum should be based on learning dash the environment. पर्यावरण शिक्षा के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए पाठ्यक्रम पर आधारित होना, पर्यावरण डैश अधिगम। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, अबाउट थ्रू फॉर, के बारे में, के माध्यम से, के लिए। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, a teacher asked his students to find a rose plant in the school garden. Some students noticed that all the flowers had not bloomed. He instructed them to observe daily to find out the days they will take to bloom. Here the teacher trying to develop which of the following. एक शिक्षक ने अपने छात्र से स्कूल के बगीचे में एक गुलाब का पौधा खोजने को कहा। कुछ छात्रों ने देखा कि सभी फूल नहीं खिले थे। उन्होंने उन्हें यह पता लगाने के लिए प्रतिदिन निरीक्षण करने का निर्देश दिया कि वे कितने दिन खिलेंगे। यह शिक्षक निम्नलिखित में से किसे विकसित करने का प्रयास कर रहा है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए और बी। प्रयोग के लिए रीडिंग लेने का कौशल, छात्रों में जिज्ञासा। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, a traffic post or a level crossing, some peoples do not switch off the engine of their vehicle even while waiting. An EVS teacher discussed this issue in the class. What did she want to convey to the students? Traffic post या लेवल क्रॉसिंग पर कुछ लोग प्रतीक्षा करते हुए भी अपने वाहन का इंजन बंद नहीं करते हैं। एक ईवीएस शिक्षक कक्षा में इस मुद्दे पर चर्चा की, वह छात्रों को क्या बताना चाहती है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा।
फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए बी सी और डी। वायु और ध्वनि प्रदूषण, गैर नवीनीकरण संसाधनों का विवेकपूर्ण उपयोग, प्रकृति संसाधनों का दुरुपयोग। सरकार इसे रोकने के लिए कदम नहीं उठा रही है। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, A teacher is talking to the children about the ways in which their houses are decorated during festivals and that they must use locally used materials during celebration of festivals. The purpose of this discussion is are. एक शिक्षक बच्चों से त्योहारों के दौरान उनके घरों को सजाने के तरीकों के बारे में बत-, बात कर रहा है और उन्हें त्योहारों के उत्सव के दौरान स्थानीय रूप से उपयोग की जाने वाली सामग्रियों का उपयोग करना चाहिए। इस चर्चा का उद्देश्य है। तो आपका ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए बी सी और डी। छात्रों की रचनात्मकता को बढ़ाने के लिए, हमारी कला और संस्कृति को संरक्षित करने के लिए स्थानीय वस्तुओं का उपयोग करना, स्थानीय विक्रेताओं को समर्थन देने के लिए, यह साझा करने के लिए कि स्थानीय वस्तुएं सस्ती हैं। का थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, which of the following tools can collect qualitative datas for the assessment of EVS students. निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण ईवीएस छात्रों के मूल्यांकन के लिए गुणात्मक डाटा एकत्र कर सकता है? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, उपाख्यानात्मक रिकॉर्ड। अगर आपको ये वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें।
आज हम ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को हुए Ctet 2021 paper 1 के ईवीएस के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन आया था, नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए। आपके ऑप्शन दिए गए थे झील, झरना, तालाब, पहाड़ी, नदी। उपरोक्त सूची में कौन सा इनमें से भिन्न है? तो इसमें आपका ऑप्शन पहाड़ी सही हो जाएगा, क्योंकि बाकी सारे ऑप्शंस आपके जल के स्रोत हैं और पहाड़ी नहीं है। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और आपको सही कथन बताना था। तो आपका सेकंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए और बी। गुजरात में लोग दाल के साथ चपाती खाते हैं और दाल में शक्कर डालते हैं। केरल में अधिकतर लोग किसी भी करी के साथ टेपियोका खाते हैं। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, नीचे दिए गए पक्षियों की वह कौन सी प्रजाति है जिसकी आंख मानवों की भांति उसके सामने की ओर होती है? तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उल्लू। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए।
आपको इनमें से सही कथन बताना था। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, केवल ए और बी। हाथी एक साथ समूह में रहते हैं जिसे झुंड कहा जाता है। हाथियों के झुंड में केवल हथनियाँ और बच्चे ही रहते हैं। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, कोई व्यक्ति 29 सितंबर 2019 को एक एक्सप्रेस रेलगाड़ी में सूरत से नागरकोइल जाने के लिए बैठा। यह रेलगाड़ी सूरत से 8:45 बजे चली और 1 अक्टूबर 2019 को 12:45 बजे नागरकोइल पहुंची। यदि सूरत से नागरकोइल के बीच रेल मार्ग की दूरी 2200 किलोमीटर है, तब इस यात्रा में रेलगाड़ी की औसत चाल क्या थी? तो इसमें दोस्तों औसत चाल पूछी गई है। तो औसत चाल का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, 55 किलोमीटर पर घंटा। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित राज्यों में से किसके बगीचों में तेज पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और काली मिर्च उगते हैं? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, केरल। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, घटपर्णी के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और आपको इसमें सही कथन बताना था। तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए और डी। यह पौधा कीट, मेढकों और चूहों को फंसाकर उनका शिकार कर सकता है। इसका आकार घड़े जैसा होता है, जिसका मुंह पत्ती से ढका होता है। कोई भी कीट इसके मुंह के ऊपर पहुंचते ही इसमें फंस जाता है और बाहर नहीं निकल पाता है। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, भारत की आज़ादी से पहले कि महात्मा गांधी के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना दांडी यात्रा है। यह घटना डैश में घटी थी। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, 1930। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, नीचे दिए गए किस रोग के प्रकरण में डॉक्टर रोगियों को गुड़, आंवला और हरी पत्तियों वाली सब्जियों को खाने की सलाह देते हैं? तो आपका टेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, एनीमिया। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर Ctet 2021 paper 1 के और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी सॉल्व करके प्रोवाइड कर दी गई हैं, तो आप चैनल को विजिट कीजिए और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस को देख लीजिए। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, माउंट एवरेस्ट के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आपको सही कथन बताना था। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बी और सी। इसकी चोटी की ऊंचाई 8900 मीटर है।
बछेंद्री पाल इस पर्वत की चोटी पर कदम रखने वाली भारत की पहली महिला बन गई। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था जो कि डायरेक्शन बेस्ड था, तो आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन दिया गया था, एक डॉक्टर का घर एक्स पर स्थित है तथा उनका अस्पताल वाई पर स्थित है। डॉक्टर के घर से अस्पताल जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः डॉक्टर पहले ए पर जाते हैं जो एक्स के ठीक पूर्व में 500 मीटर की दूरी पर है। फिर वह बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में 400 मीटर की दूरी पर है। फिर वह सी पर जाते हैं जो बी के ठीक पश्चिम में 90 मीटर की दूरी पर हैं और अंत में वह अपने अस्पताल पर पहुंचते हैं जो सी के ठीक उत्तर अंत में 80 मीटर की दूरी पर है। अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की सही दिशा क्या है? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, उत्तर पश्चिम। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, रेगिस्तानी ओक नामक पेड़ के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो क्वेश्चन में पूछा गया था कौन सा कथन सही नहीं है, तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, इसकी उथली जड़ें होती हैं। दोस्तों आप एक बार क्वेश्चन को ज़रूर ध्यान से पढ़ लिया करें क्योंकि थोड़ी सी कन्फ्यूज़न आपके क्वेश्चंस को रॉन्ग कर सकती है। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, कुडुक कहाँ के लोगों की भाषा है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, झारखंड के लोगों की ये बोलचाल की भाषा है। मैंने ये क्वेश्चन यूट्यूब चैनल के पोल में भी पूछा गया था जिसमें काफ़ी लोगों ने इसका सही उत्तर दिया था। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, गुजरात के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य है? तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पर्यावरणीय मुद्दों पर जागरूकता का विकास करना। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, कक्षा पाँचवीं का पाठ किसानों की कहानी बीज की जुबानी मुख्य प्रश्न के द्वारा जैसे जो भोजन हम खाते हैं उनको कौन पैदा करता है शुरू होता है मुख्य प्रश्न। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ए और बी। बच्चों की सोच को नई दिशाओं में लेकर जाता है, बच्चों के सीखने की प्रक्रिया में सहायता करता है। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन की पाठचर्या के लिए सुझावित थीम की उप थीम है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, जानवर और पौधे।
आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, पर्यावरण अध्ययन में सार्थकपूर्ण अधिगम निम्नलिखित में से किसके द्वारा नहीं हो सकता है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बच्चों को स्मरण आधारित अधिगम में शामिल करके। तो दोस्तों क्वेश्चन में पूछा गया था, पर्यावरण अध्ययन में सार्थकपूर्ण अधिगम निम्नलिखित में से किसके द्वारा नहीं हो सकता है, इसलिए आपका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बच्चों को स्मरण आधारित अधिगम में शामिल करके। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन से सीखने के सिद्धांत पर पर्यावरण अध्ययन आधारित होता है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मूर्त से अमूर्त। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण अध्ययन का गुण नहीं होना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, यह एक विषय क्षेत्र है। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, भोजन किस प्रकार से खराब होता है, इससे संबंधित प्रयोग के संचालन में एक पर्यावरण अध्ययन का शिक्षक बच्चों की सहायता करता है। निम्नलिखित में से क्या इस प्रयोग में प्रक्रिया आधारित सीखने का उद्देश्य नहीं होगा? तो क्वेश्चन में पूछा गया है नहीं होगा, तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, स्मरण करना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के लिए ज्ञान की रचना के लिए प्रभावशाली संसाधन नहीं होगा? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, केवल सी, कक्षा की चार दीवारी। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के लिए ज्ञान की रचना के लिए प्रभावशाली संसाधन नहीं होगा, इसलिए आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, option C only, which means कक्षा की चार दीवारी। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति के द्वारा कक्षा पाँच के उपविषय बोलती इमारतें एक पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के द्वारा अर्थपूर्ण तरीके से संपादित की जा सकती हैं? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, केवल ए और सी, मानचित्र और चित्र, सर्वे के संचालन उपरांत उस पर चर्चा। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, बच्चों के सीखने की प्रगति के वर्णन अभिलेख पर आधारित हैं। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अवलोकन तकनीक। आपका ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, सीसीई के अनुसार पर्यावरण अध्ययन में स्व आकलन संबंधित है। तो आपका ट्वेंटी सिक्स्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, अधिगम के समान आकलन। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, बच्चों के सीखने की प्रगति को आंकने के लिए शिक्षकों के द्वारा अक्सर पोर्टफोलियो का उपयोग किया जाता है। पोर्टफोलियो, तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, ए, बी और डी। बच्चों के सीखने की प्रगति का एक संचयी अभिलेख है। बच्चों द्वारा अपने कार्यों को प्रदर्शित करने में समर्थ बनाता है। बच्चों को सीखने और आकलन में सक्रिय भागीदार बनाने में समर्थ करता है। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के लिए संवेदनशील मुद्दों जैसे लिंग भेद का अर्थपूर्ण संपादन किया जा सकता है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बच्चों के मध्य बातचीत का संचालन करके। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन दिया गया था, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन के लिए सबसे कम उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बंद उत्तर वाले प्रश्न। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में आकलन का संकेतक होना चाहिए? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सहयोग। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा। और आप प्लीज़ चैनल को विजिट करें, चैनल में ऑलरेडी बहुत सारी पुराने ईयर्स के शिफ्ट की अपलोड कर दिए गए हैं, आप चैनल को विजिट करें और उनके सॉल्यूशंस चेक करें। आज हम ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को हुए CTET 2021 paper 1 के ईवीएस के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन दिया गया था, किसी व्यक्ति ने गांधीधाम से नागरकोइल के लिए 12/10/2021 को ट्रेन के डिब्बे में प्रवेश किया। ट्रेन गांधीधाम से साढ़े दस बजे चली और दो दिन के पश्चात अर्थात 14/10/2021 को साढ़े दस बजे नागरकोइल पहुंची। यदि गांधीधाम और नागरकोइल के रेलवे स्टेशनों के बीच की दूरी दो हज़ार पाँच सौ बयानवे किलोमीटर है तो इस ट्रेन की औसत चाल थी। तो दोस्तों औसत चाल का फॉर्मूला होता है कुल दूरी अपॉन कुल समय। Average speed is equal to total distance upon total time. तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, 15 मीटर पर सेकेंड। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, अलबरूनी एक यात्री जिसने हमारे देश का भ्रमण किया था के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और इसमें आपको सही कथन बताना था। तो आपका दूसरे का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी और सी। अलबरूनी ने भारत का भ्रमण हजार वर्ष से भी पहले किया था। उसने उन चीज़ों के बारे में लिखा जो उसने अपने देश से बहुत भिन्न थी, विशेष रूप से पानी को एकत्र करने के लिए बनाए गए तालाब। हम उनके लेखों से अपने इतिहास के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं।
आपका तीसरा क्वेश्चन आया था, स्लॉथ के बारे में नीचे दिए गए विषयों पर विचार कीजिए। आपको इसमें सही कथन बताना था। तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, केवल बी। स्लॉथ जिस वृक्ष पर रहता है उसी के पत्ते खाकर अपना पेट भरता है, इसे कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं होती है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप चैनल को विज़िट करें, क्योंकि इस चैनल पर ऑलरेडी ctet paper 1 और पेपर 2 के बहुत सारी शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं। तो आप चैनल को विज़िट कीजिए और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशन देख लीजिए। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, घटपर्णी पादप जो कीट और मेढक तक को फंसा कर खा सकता है, हमारे देश के एक, हमारे देश के एक पूर्वी राज्य में भी पाया जाता है, इस राज्य का नाम है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, मेघालय। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, ईवीएस के लिए रचनात्मक आकलन है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, केवल ए और सी। अधिगम के लिए आकलन, अधिगम के रूप में आकलन। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, ऋषि चीज़ें हम जो बनाते हैं और करते हैं, पढ़ाने की योजना बना रहा है, वह रेशम कैसे बनता है इस पर चर्चा करना चाहता है, इसके लिए निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त युक्ति कौन सी होगी? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, रेशम पालन क्षेत्र भ्रमण। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा साधन ईवीएस में रचनात्मक आकलन के लिए उपयोग किया जा सकता है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उपाख्यानात्मक अभिलेख। आपका एट्थ क्वेश्चन पूछा गया था, श्याम ने ऑनलाइन कक्षा के दौरान अपने अध्यापक को बताया कि कोविड लॉकडाउन के दौरान उसके पापा ने उसको पड़ोस के गरीब बच्चों को भोजन खिलाने के लिए कहा। श्याम का यह व्यवहार निम्नलिखित में से सह शैक्षिक पक्ष का आकलन करने वाले किस उपकरण में दर्ज किया जाएगा? तो आपका एट्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उपाख्यानात्मक अभिलेख। आपका नाइन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, तीन पक्षियों का वह समूह जिसका प्रत्येक सदस्य वस्तुओं को हमारी तुलना में चार गुना अधिक दूरी से स्पष्ट देख सकता है। जो वस्तु हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई देती है उसे ही ये पक्षी आठ मीटर दूरी से देख लेते हैं, कौन सा है? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बाज, चील और गिद्ध। आपका टेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, नीचे दिए गए व्यक्तियों में से सबसे पहले मच्छर के पेट में झांका और यह सिद्ध किया कि मच्छर मलेरिया फैलाते हैं। आगे चलकर उसे उसकी खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो आपका टेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, रोनाल्ड रॉस।
आपका इलेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, अंडमान के द्वीपों में सुनामी किस वर्ष में आई थी? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, 2004। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे वीडियोस मिलते रहेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन पूछा गया था, कक्षा पहली एवं दूसरी के लिए दूसरी के लिए पर्यावरण अध्ययन की कोई पाठ्यपुस्तक नहीं है, ऐसा इसलिए है क्योंकि, तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पर्यावरणीय घटकों को भाषा और गणित के साथ समाहित किया गया है। आपका थर्टीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक को करना चाहिए, तो आपका थर्टीन्थ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, पाठचर्या का निर्माण। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन पूछा गया था, पर्यावरण अध्ययन में प्रकरण के स्थान पर उपविषय गत उपागम को स्वीकार किया गया है क्योंकि, तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए बी एंड डी। यह संयुक्त और परस्पर संबंधित समझ को सक्षम बनाता है। यह शिक्षण और समझाने को आसान बनाता है। यह विद्यार्थियों को उनके अनुभवों से सीखने में सक्षम बनाता है। आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति है, तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, संज्ञा एवं क्रिया दोनों। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, मिर्ची हमारे देश के लगभग हर हिस्से में उपयोग होने वाला एक महत्वपूर्ण मसाला है। इस मसाले को व्यापारी हमारे देश में कहाँ से लाए थे? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दक्षिण अमेरिका। आपका एटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, विलियम एक शिक्षक अपनी कक्षा के लिए पक्षी अवलोकन क्लब की स्थापना करना चाहता है, इसे उसे इस क्लब का नेता किसे बनाना चाहिए? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, छोटे छोटे समूह बनाकर उन्हें नेता चुनने के लिए कहना चाहिए। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, रमेश कक्षा पाँच में जंतुओं को पढ़ाने के लिए नाटक का उपयोग करना चाहता है, उसे क्या करना चाहिए? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, विद्यार्थियों से नाटक लिखने और अभिनय करने को कहें। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन पूछा गया था, भोजन पाठ पर चर्चा करते हुए गुरप्रीत विद्यार्थियों से प्रश्न करती है कि आपके परिवार में सबसे बाद में भोजन कौन करता है, सब्जियां कौन खरीदता है, आपके परिवार में खाना कौन बनाता है?
वह ईवीएस के निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर चर्चा करने का प्रयास कर रही है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, केवल सी और डी। परिवार के सदस्यों की भोजन पकाने में भूमिका, परिवार में जेंडर भूमिका को चुनौती। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारी वर्षा वाले क्षेत्रों जैसे आसाम में रहने वाले ग्रामीणों को अपने घर किस प्रकार के बनाने चाहिए? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बांस के खंभों पर ढालू छत वाले घर। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन पूछा गया था, अपनी अगली कक्षा में प्रदूषण पढ़ाने के लिए योजना बनाते समय निवेदिता पाती है कि ग्रामीण पृष्ठभूमि के विद्यार्थियों ने प्रदूषण शब्द नहीं सुना है और इसलिए उन्हें इस समझने, इसे समझने में कठिनाई होगी। निवेदिता को इस संप्रत्यय की शुरुआत करने के लिए कौन सी विधि का उपयोग करना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, केवल बी और डी। विचार मंथन, क्षेत्र भ्रमण। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, गुजरात के निकटवर्ती राज्य हैं। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। आपका twenty fourth question direction based पूछा गया था, आपका घर एक्स पर स्थित है और आपका विद्यालय वाई पर स्थित है। अपने विद्यालय पहुंचने के लिए आप पहले ठीक उत्तर दिशा में तीन किलोमीटर जाते हैं और फिर ठीक पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाते हैं। वाई पर आपके विद्यालय के सापेक्ष आपके घर की निम्नतम दूरी और उसकी दिशा क्रमशः है। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, फाइव किलोमीटर दक्षिण पश्चिम। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया था, परिवार एवं मित्र पाठ के पूर्ण होने पर चेतन विद्यार्थियों का इकाई परीक्षण लेने का निर्णय लेता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस परीक्षण का सर्वाधिक उपयुक्त उद्देश्य है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, ए, बी और सी। विद्यार्थियों की प्रगति का आकलन करना, विद्यार्थियों के अधिगम का आकलन करना या विद्यार्थियों की कठिनाई का निदान करना। अभिभावकों को विद्यार्थियों की प्रगति के बारे में बताना। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पूछा गया था, उस पक्षी का नाम जिसकी आंखें मानवों की तरह सामने की तरफ होती हैं। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उल्लू। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, गीता की कक्षा का एक विद्यार्थी इकबाल दृष्टिबाधित है। गीता देखती है कि वह पिछले कुछ दिनों से विद्यालय नहीं आ रहा है।
उसके अभिभावक से बात करने पर पता चलता है कि उसे बोर्ड पर पढ़ने में कठिनाई होती है और वह कक्षा प्रक्रियाओं में भी भाग नहीं ले पा रहा है। गीता को इकबाल को विद्यालय आने के लिए अभिप्रेरित करने हेतु क्या करना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। इकबाल को आगे की सीट पर बिठाना चाहिए। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पूछा गया था, जल पर चर्चा करते हुए शिवांगी कक्षा के विद्यार्थियों से आकाश पर चित्र बनाने को कहती है। सैम ने आकाश में हरा रंग भरा, उसने इस रंग को क्यों चुना? यह पूछने पर वह जवाब देता है कि उसके घर के पास तालाब का रंग हरा है क्योंकि पानी आकाश से आता है, इसलिए आकाश हरा होगा शिवांगी को। तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। विद्यार्थियों के आकाश का अवलोकन करने की व्यवस्था करनी चाहिए। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, घना नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, राजस्थान। केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में स्थित है। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और आपको ऐसे ही इस यूट्यूब चैनल पर वीडियोस मिलते रहेंगे, तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आज हम ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को हुए ctet 2021 paper 1 के ईवीएस के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन आया था, निम्न में से कौन सा उपकरण अवलोकन की तकनीक पर आधारित है? तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पोर्टफोलियो। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, ईवीएस पढ़ाने का निम्न में से कौन सा उद्देश्य शिक्षा के सतत विकास में महत्व को दर्शाता है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। समानता, न्याय, शांति तथा मानव के अधिकारों एवं मर्यादा के सम्मान के विषयों पर समालोचना करना। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, यह उत्तराखंड का एक स्थान है तथा यह एक महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है। यह अरंड बाघ के संरक्षण से संबंधित है, इस जगह की पहचान कीजिए। तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, कॉर्बेट पार्क। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, झारखंड की प्रमुख फसल है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, चावल। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस चैनल पर 2021 में हुए सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस मोस्ट प्रोबेबली प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप चैनल को विजिट कीजिए और प्लेलिस्ट को चेक कीजिए। आपको ctet paper 1 के cdp के सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस, ईवीएस के सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस मिल जाएंगे और साथ ही साथ आपको ctet paper 2 के हिंदी सीडीपी के भी कुछ शिफ्टों के सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं, आप चैनल को विजिट कीजिए। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, उसे चुने जो दूसरों से अलग है, झील, पर्वत, तालाब, नदी, झरना। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पर्वत। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन दक्षिण अमेरिका से आने वाले व्यापारियों द्वारा हमारे देश में लाया गया था? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, टमाटर। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, हमारे देश के उन तीन राज्यों का समूह कौन सा है जिनके समुद्र तट अरब सागर पर हैं? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, कर्नाटक में किसानों द्वारा खेत की मिट्टी को खोदकर नरम करने के लिए उपयोग किए जाने वाले औजार को क्या कहते हैं? तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, खूंटी। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, मधुबनी चित्रकला बहुत पुरानी है। त्योहारों और खुशी के अवसरों पर मधुबनी घरों के आंगनों और दीवारों पर मधुबनी चित्रकला के चित्र बनाए जाते हैं। मधुबनी भारत के एक राज्य का एक प्रसिद्ध जिला है जिसका नाम है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बिहार। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से ईवीएस के प्रामाणिक और सार्थक अधिगम के लिए एक शिक्षक निम्नलिखित में से किसका उपयोग कर सकता है? तो आपका टेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, ए, सी तथा डी। संरचनात्मक कार्यपत्रक, भ्रमण के लिए औपचारिक निर्देश, छात्रों के समूह एवं उनके नेता का गठन करना। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की विषय वस्तु आपस में संबंधित एक अंतः संबंधित है क्योंकि? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ईवीएस का स्वरूप एकीकृत है। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों द्वारा पसंद किया जाएगा? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, चित्रकला और शिल्पकला। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लग रहे हों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आप चैनल को विजिट कीजिएगा। चैनल में आपको कई सारे शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी आपको प्रोवाइड करा दिए गए हैं, फिर चाहे वो Ctet paper 1 के सीडीपी, हिंदी, ईवीएस के सॉल्यूशंस हों या आपके Ctet paper 2 के सीडीपी और हिंदी के सॉल्यूशंस हों। आपका थर्टीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सा ईवीएस के पाठ्यक्रम का एक उपविषय है? तो आपका थर्टीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, रिश्ते। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सी एक परिवहन के अन्य चार विधाओं से भिन्न है? ट्रेन, बस, जहाज, तांगा, साइकिल रिक्शा। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जहाज।
आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, उस वैज्ञानिक का नाम जिसने मटर के पौधे के साथ प्रयोग किए और अपने प्रेक्षणों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला, पौधों में कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जो जोड़ों में पाए जाते हैं, जैसे लंबे अथवा बौने, पीले अथवा हरे, खुरदरे अथवा चिकने आदि हैं। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। ये आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन पूछा गया था, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में छात्रों को निम्नलिखित में से किसका अवसर मिलता है? तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, प्रश्न पूछने का। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन से क्रियाकलाप क्रियाकलापों का सुझाव हमारे भोजन का उत्पादन कौन करता है, थीम खाद्य के प्रश्न को संबोधित करने के लिए उपयुक्त है। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी तथा सी। किसानों के वृत्तांतों को साझा करना, किसी खेत में जाना एवं अवलोकन करना, अंकुरण के लिए अनुकूल परिस्थितियों के लिए प्रयोग करना। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में शिक्षक के लिए आसान है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विद्यार्थियों को सूचना देना। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, रचनात्मक आकलन की तकनीक का चयन कीजिए। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सहपाठी आकलन। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, केचुओं को किसानों का मित्र माना जाता है, इसके लिए निम्नलिखित में से उचित कारणों को चुनिए। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए, बी और डी। केचुए जिस खेत में रहते हैं वहाँ की मृदा में छेद बनाकर उसे पोली अर्थात नरम बनाते हैं। केचुओं द्वारा बनाए गए छेदों से मृदा को हवा और पानी आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। केचुए मृत पत्तियों और पौधों को खाते हैं। केचुओं के मल मृदा को अधिक उपजाऊ बनाते हैं। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, एनसीईआरटी की ईवीएस पाठ्य पुस्तक में कक्षा पाँच के अध्याय इक्कीस के माध्यम से मेंडल की कहानी पिता की तरह बेटी देने का उद्देश्य निम्नलिखित में से क्या है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बी, सी और डी। हमारी व्यक्तिगत पहचान किस प्रकार परिवार से प्राप्त वंशानुगत गुणों से बनती है, इसको केंद्रित करना। वैज्ञानिक प्रयोगों की प्रक्रिया द्वारा विद्यार्थियों को प्रेरित करना। वैज्ञानिकों के सतत परिश्रम की विशेषता को केंद्रित करना। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, विद्यार्थी किस प्रकार ईवीएस में सीख रहे हैं, इसका आकलन करने के लिए निम्न में से कौन सा सूचक उपयोग किया जा सकता है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विचार विमर्श। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस चैनल पर आपको डेली वीडियोस मिलती रहेंगी।
आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के अधिगम का प्रभावशाली संसाधन है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मॉडल। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, मधुमक्खियों के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए, बी और डी। प्रत्येक छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। एक छत्ते में केवल कुछ नर मक्खियाँ होती हैं। छत्ते में अधिकांश मक्खियाँ श्रमिक मक्खियाँ होती हैं। तो आपका ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, ए, बी और डी। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, एक कार एक्स शहर से साढ़े सात बजे चलकर शहर वाई में साढ़े दस बजे पहुंचती है। यदि दोनों शहरों के बीच की दूरी 540 किलोमीटर है तो कार की औसत चाल होगी। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, दस मीटर पर सेकेंड। तो आपका औसत गति का फार्मूला होता है total distance upon total time. आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और आपको बताना था इनमें से कौन सा कथन आपका सही है। तो आपका ट्वेंटी सेवन का जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो आपका दूसरा होगा। महाराष्ट्र के लोगों को सहजन के फूलों के पकौड़े खाना अच्छा लगता है और उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोगों को कचनार के फूलों की सब्जी पसंद है। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, ईवीएस का स्वरूप निम्नलिखित में से किस कारण से बाल केंद्रित है? तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अनुभव द्वारा सीखने पर केंद्रित होना। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, हमारे देश के किस एक राज्य ऑब्लिक केंद्र शासित प्रदेश में खेती के लिए जंगल की भूमि सारे ग्रामवासियों की साझी होती है, अलग-अलग परिवारों की नहीं होती है? तो आपको ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, मिजोरम। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन पूछा गया था, एनसीईआरटी का ईवीएस का अध्याय तेईस पोचमपल्ली डैश पर आधारित है, इधर पे डैश पर आधारित है। तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, वास्तविक स्थानों। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आप चैनल को विजिट कीजिए। आपको इस चैनल पर बहुत सारी शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिए गए हैं, तो आप आराम से उन्हें देखिए और अपनी PREPARATION को बूस्टअप कीजिए।
आज हम 24 दिसंबर Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस EVS के करेंगे। आपका पहला क्वेश्चन आया था, the animal who can move its ears in different directions which helps him to catch the sounds from all direction is. वह जानवर जो अपने कानों को अलग-अलग दिशाओं में घुमा सकता है, जो उसे सभी दिशाओं से ध्वनियों को पकड़ने में मदद करता है। तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बाघ, टाइगर।
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, select the activity which is different from the other activities. उस गतिविधि का चयन करें जो अन्य गतिविधियों से अलग है। तो आपका सेकंड का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, बालों में कंघी करना, कॉम्बिंग हेयर। का थर्ड क्वेश्चन आया था मैच द फॉलोइंग से। तो वन साइड आपका name of the birds and second side description about the nest. तो आपका जो थर्ड का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वह है आपका फोर्थ। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, a group, a group of three eatable each member of which is rich in iron is. तीन खाद्य पदार्थों का एक समूह जिसमें आयरन भरपूर है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, पालक, गुड़, आंवला।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और आप ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को विजिट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं। आप चैनल को विजिट करें और सभी वीडियोस को देख लीजिए।
आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, title of the lesson of the class fifth book written by the president of our country is. हमारे देश के राष्ट्रपति द्वारा लिखित कक्षा पांचवी पुस्तक के पाठ का शीर्षक है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा, ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, a car covers a distance of 1512 kilometres in 28 घंटे, the average speed of the car is. एक कार 28 घंटे में 1512 किलोमीटर की दूरी तय करती है, कार की औसत गति है। तो इसमें आपको एवरेज स्पीड फाइंड करनी है। तो आपका सिक्स का ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा, 15 मीटर पर सेकेंड। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, in one of the state of our country it is observed that most of the houses in rural areas are made of made on the strong bamboo pillars. The wooden floors are made almost 3 to 3.5 m high. The walls of the houses are also made of wood. Because of heavy rains, the roof of the houses are generally made sloping. This state could be. हमारे देश के एक राज्य में यह देखा गया कि ग्रामीण क्षेत्रों में अधिकांश घर मजबूत बांस के खंभों पर बने होते हैं। लकड़ी के फर्श लगभग 3 से 3.5 मीटर ऊंचे होते हैं। घरों की दीवारें भी लकड़ी से बनी होती हैं। भारी बारिश के कारण छत, घरों की छतें आमतौर पर ढलान वाली हो जाती है। यह राज्य कौन सा है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा कि जो ऐसे घर होते हैं ये आपके आसाम में होते हैं। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, select from the following a group of three states having the coast on the Bay of Bengal. निम्नलिखित में से तीन राज्यों के समूह का चयन करें जिनके तट बंगाल की खाड़ी पर स्थित हैं। तो आपका एट्थ का ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा।
आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, in Jharkhand the village council panchayat allots land of farming land for farming by draw of lots. The special unit used for the allotment of land is tin. The meaning of this unit is. Jharkhand में ग्राम परिषद पंचायत ड्रॉ द्वारा खेती के लिए भूमि आवंटित करती है। भूमि आवंटन के लिए प्रयुक्त विशेष इकाई टिन है। इस इकाई का अर्थ है, तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। एक भूमि जिस पर एक टिन किसान एक टिन बीज उगाता है। A land on which a farmer grows one tin of seeds. आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, झूम खेती के तहत झारखंड के किसानों द्वारा अपनाई जाने वाली प्रथाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सही कथन है, तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए सी ओनली। एक फसल काटने के बाद भूमि को उसी वर्ष के लिए छोड़ दिया जाता है। खरपतवार की राख खाद का काम करती है। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, in our country the tribal people have been using bronze to take many things, pots, statues, etc. Since thousand of years, even now we use bronze in our houses. Select from the following the most appropriate statement about bronze. हमारे देश में आदिवासी हजारों वर्षों से कांसे का उपयोग बहुत सी चीज़ों, बर्तन, मूर्ति आदि बनाने के लिए करते आ रहे हैं। आज भी हम अपने घरों में पीतल का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से कांस्य के बारे में सबसे उपयुक्त कथन का चयन करें। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। कांस्य तांबे और टिन का मिश्र धातु है। Bronze is an alloy of copper and tin. दोस्तों ये गूगल ट्रांसलेशन होता है तो हिंदी काफ़ी टफ होती है, एक बारी आप इंग्लिश वाला ज़रूर पढ़ें। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, Kannauj is a city famous for perfume Itra. This city is a district of one of the states of India called. Kannauj इत्र के लिए प्रसिद्ध शहर है। यह शहर भारत के एक राज्य का एक जिला है जिसे कहा जाता है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, a set of three Indian festivals celebrated on the full moon day is. पूर्णिमा के दिन मनाए जाने वाले तीन भारतीय त्योहारों का एक समूह है। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जयंती। ये सारे क्वेश्चन काफ़ी रिपीट होते हैं, इनको आप ध्यान से पढ़िएगा।
आपका सिक्सटीन क्वेश्चन आया था, EVS text book at primary level are designed carefully to so the students do not form misconception during teachings. Learning which features of the text book do you think is are the most appropriate towards this? प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पाठ्यपुस्तक सावधानी से तैयार की गई है ताकि छात्र शिक्षण अधिगम के दौरान गलतफहमियां न पैदा करें। आपके विचार से पाठ्यपुस्तकों की कौन सी विशेषताएं इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त हैं? तो आपका सिक्सटीन का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा। स्पष्ट करने और भ्रांतियों के गठन से बचने के लिए अवधारणा का विवरण है। There is detailing of concept to clarify and to avoid formation of misconceptions. आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, community region is considered an important teaching learning resource for EVS at the primary level because सामुदायिक संसाधन को प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण शिक्षण अधिगम संसाधन माना जाता है क्योंकि, तो आपका सेवनटीन्थ ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, यह अनुभवात्मक शिक्षा प्रदान करता है। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, students of fifth class is an in an EVS classroom estimate the number of chana seeds required to fill up small box. Which process skill can be developed through this activity? EVS कक्षा में पाँचवीं कक्षा के छात्र एक छोटे से बॉक्स को भरने के लिए आवश्यक चना बीजों की संख्या का अनुमान लगाते हैं। इस गतिविधि के माध्यम से कौन सी प्रक्रिया कौशल विकसित की जा सकती है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, अनुमान, प्रिडिक्शन। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, plants and animals are part of the theme family and friends, the reason for such placement is. पौधे और जानवर परिवार और दोस्त थीम का हिस्सा है, ऐसी नियुक्ति का कारण है। आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए और बी। छात्रों को पौधों और जानवरों को अपने परिवार के हिस्से के रूप में मानने में सक्षम बनाने के लिए पौधों को पौधों और जानवरों के प्रति छात्रों में संवेदनशीलता विकसित करना। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, one of the major objective of the teaching of EVS at the primary level is to enable students. प्राथमिक स्तर पर ईवीएस के शिक्षण का एक प्रमुख उद्देश्य छात्रों को सक्षम बनाना है। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। कक्षा शिक्षण को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ने में विद्यार्थियों की सहायता करें। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, there is no prescribed text book for EVS for class first and second, which of the following is the most appropriate reason for this. कक्षा एक और दो के लिए ईवीएस के लिए कोई निर्धारित पाठ्यपुस्तक नहीं है, इसका सबसे उपयुक्त कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ईवीएस भाषा और गणित के साथ एकीकृत है। EVS is integrated with language and mathematics. आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, which of the following is are the most appropriate strategy strategies to sensitize students towards conservation of plants and trees. निम्नलिखित में से कौन पौधों और पेड़ों के संरक्षण के प्रति छात्रों को संवेदनशील बनाने के लिए सबसे उपयुक्त रणनीति है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, सी और डी। लकड़ी के लंबे वाले गोदाम में जाना, वनों के संरक्षण पर भूमिका निभाना, एक पेड़ को गोद लेना और उसकी देखभाल करना। Visiting a godown having wooden logs, role playing on conservation of forest, adopting a tree and taking care of it. आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, which is the correct approach by an EVS teacher for evaluating students knowledge in EVS. EVS में विद्यार्थियों के ज्ञान का मूल्यांकन करने के लिए ईवीएस शिक्षक द्वारा कौन सा सही तरीका है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त उपकरण, उनके पढ़ाने के तरीके और स्थानीय संदर्भों को उपयुक्त बनाया। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, of the option below should ideally follow all activities done by students to consolidate their learnings. छात्रों द्वारा अपने अधिगम को समेकित करने के लिए की गई सभी गतिविधियों का आदर्श रूप से नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प होना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, कक्षा में चर्चा, डिस्कशन इन द क्लासरूम. आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following will be used by EVS teacher to assess the authentic learning of their students. EVS शिक्षक द्वारा अपने छात्रों की प्रामाणिक शिक्षा का आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग करेंगे? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पोर्टफोलियो। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following is the most appropriate strategy और resource while teaching the theme things we make and do. विषय को पढ़ाते समय निम्नलिखित में से कौन सबसे उपयुक्त रणनीति या संसाधन है? चीज़ें जो हम चीज़ें जो हम बनाते और करते हैं। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। विभिन्न निर्माण सामग्री और डिज़ाइनों की पहचान करने के लिए ऐतिहासिक स्मारकों का दौरा, visit to a historical monuments to identify various buildings, materials and designs. आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, कक्षा तीन के छात्र अपने परिवार के सदस्यों के बारे में सीखते हैं और फिर कक्षा चार में परिवार के पेड़ और कक्षा पाँच में पारिवारिक बातचीत के विचार पर आगे बढ़ते हैं। इस विषय में पाठ्यक्रम दृष्टिकोण है। तो आपका ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, स्थानीय से वैश्विक, लोकल से लोकल टू ग्लोबल।
आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, ईवीएस पाठ्य योजना में विचार करने के लिए शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक महत्वपूर्ण तत्व है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, सी और डी। निर्देशात्मक विशिष्ट उद्देश्य, प्रमुख अवधारणाएं और प्रक्रिया कौशल, सामान्य उद्देश्य। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is the most appropriate strategy to teach EVS to the visual impaired students? दृष्टिबाधित छात्रों को ईवीएस पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति सबसे उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, बी और डी। ऑडियो पाठ तैयार करें, स्पर्श सामग्री या बड़े प्रिंट का प्रयोग करें, ईवीएस पाठ को यथासंभव ठोस ऑब्लिक मूर्त बनाएं। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, Salim wants to take students of primary classes on a field visit while teaching the theme water. Which of the following sites will he select? Salim प्राथमिक कक्षाओं के छात्रों को पानी विषय पढ़ाते हुए एक क्षेत्र के दौरे पर ले जाना चाहता है, वह निम्नलिखित में से किस साइट का चयन करेगा? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, बी और सी। जल संचयन संयंत्र, जोहाद और बावली। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज हम 27 दिसंबर Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस ईवीएस के कंप्लीट करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, Radha's teacher observed that Radha is finding difficulty in reading black board. Doctor suggest that Radha needs to increase the food rich in which of the following nutrients. Radha के शिक्षक ने देखा कि राधा को ब्लैक बोर्ड पढ़ने में कठिनाई हो रही है। डॉक्टर का सुझाव है कि राधा को निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व से भरपूर भोजन बढ़ाने की आवश्यकता है। तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, विटामिन ए। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, wildlife sanctuary that is famous for conservation and protection of hangul deer. वन्य जीव अभ्यारण्य जो हंगुल हिरण के संरक्षण और संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। तो आपका सेकंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, दाची गाम।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, ozone layer protection is an important environmental initiative undertaken all over the world. Select the reason that led to protection of ozone layer. Ozone परत संरक्षण पूरी दुनिया में की जाने वाली एक महत्वपूर्ण पर्यावरणीय पहल है। उस कारण का चयन करें जिसके कारण ओजोन परत का संरक्षण हुआ। तो आपका थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, the bird that was a common sight in Delhi but now a special day is observed to raise awareness about the bird as it has become rare due to urbanization. The bird is. पक्षी जो दिल्ली में एक आम दृश्य था, लेकिन अब पक्षी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए एक विशेष दिन मनाया जाता है क्योंकि शहरीकरण के कारण यह दुर्लभ हो गया है। तो पक्षी है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, गौरैया, स्पैरो। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, in which of the following places you can see boats being used as made of transport. निम्नलिखित में से किस स्थान पर आप नाव को परिवहन के साधन के रूप में उपयोग करते हुए देख सकते हैं? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, कश्मीर और केरल। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is not an insectivorous plants. निम्नलिखित में से कौन एक कीटभक्षी पौधा नहीं है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अग्रेटम। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, रानी को कपड़े का एक टुकड़ा मिलता है जो है कपड़े की पहचान करें। बहुत मजबूत और चमकीले रंग, कई छिद्र नहीं होते, जलने पर गंध पैदा करता है, हर जगह उपलब्ध है और उसके और इसके कई उपयोग है, उच्च तापमान के दौरान पहना नहीं जा सकता। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पॉलिस्टर। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, if two organism belonging to two different species come together in association and one is harmed and the other is benefited, such association is. यदि दो अलग-अलग प्रजातियों के जीव एक साथ जुड़ते हैं और एक को नुकसान होता है और दूसरे को फ़ायदा होता है तो ऐसा जुड़ाव है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, परजीव परजीवीवाद। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, which one of the following is not a green house gas. निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? आपका नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, which one of the following plants is used for making containers and in making houses. निम्नलिखित में से किस पौधे का उपयोग पात्र बनाने और घर बनाने में किया जाता है? तो आपका टेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बांस। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, which one of the following food habit will help to reduce carbon footprints. निम्नलिखित में से कौन सी भोजन आदत कार्बन पदचिन्ह को कम करने में मदद करेगी? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, स्थानीय उगाए गए भोजन का सेवन, ईटिंग लोकल ग्रोन फूड।
आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, Tropic of Cancer passes through which of the following Indian states. कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्यों से होकर गुजरती है? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो कर्क रेखा जो भारत में ये आपके आठ राज्यों से होकर गुजरती है। आपने पिछली शिफ्ट में भी देखा होगा ऐसी सेम क्वेश्चन आया था, बट उसमें एक तीन राज्यों का समूह दिया गया था और उसमें आपको बताना था ये कर्क रेखा कौन से राज्य से होकर गुजरती है। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, in an urban setting vegetable vendor can not retain the produce for a long time and decides to sell it immediately at low prices. This is because. शहरी परिवेश में एक सब्जी विक्रेता उत्पाद का लंबे समय तक नहीं रख सकता और उसे तुरंत कम कीमतों पर बेचने का फैसला करता है। यह है क्योंकि, तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। संकटग्रस्त बिक्री के रूप में आइटम खराब हो, होने योग्य हैं। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, which of the following birds have filtering system in their beaks. निम्नलिखित में से किस पक्षी की चोंच में फिल्टरिंग प्रणाली होती है? तो आपका फोर्टीन का ऑप्शन पहला ही सही हो जाएगा, फ्लामिंगोज। फ्लामिंगोज को हंसावर भी कहते हैं, राजहंस भी कहते हैं। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, identify the pair which are examples of insect larva. एक जोड़ी की पहचान करें जो कीट लार्वा के उदाहरण है। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, कैटरपिलर और मेगॉट्स। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, the nature of EVS is. EVS की प्रकृति है, तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, एकीकृत, इंटीग्रेटेड। आप खुद भी देख रहे होंगे कुछ क्वेश्चंस कंटिन्यूस शिफ्ट में रिपीट्स हो रहे हैं। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, EVS curriculum is based on themes because. EVS पाठ्यक्रम विषयों पर आधारित है क्योंकि, तो आपका सेवनटीन्थ का पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। विषय वस्तु छात्रों के पर्यावरण की एक जुड़ी और अंतर संबंधित समझ की अनुमति देती है। Themes allow a connected and interrelated understanding of the environment of students. आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, EVS for class third to fifth as a subject integrates science, social science and environmental education as per the recommendation of. कक्षा तीसरी से पाँचवीं के लिए ईवीएस एक विषय के रूप में की सिफारिश के अनुसार विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा को एकीकृत करता है। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, एनसीएफ 2005। आपका क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि ईवीएस में समाहित हैं, तो उसमें आपको विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, पर्यावरण शिक्षा, ये ऑप्शंस भी टिक करने पड़ते हैं।
आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following may be the most challenging for an EVS teacher in her EVS class. एक ईवीएस शिक्षक के लिए उसकी ईवीएस कक्षा में निम्नलिखित में से कौन सबसे चुनौतीपूर्ण हो सकता है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, छात्रों के विविध समूह को संबोधित करना, addressing diverse group of students. आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, which of the following types of learning is appropriate in EVS classes. EVS कक्षाओं में निम्नलिखित में से किस प्रकार की शिक्षा उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए एंड डी। करके सीखना, रटकर सीखने को हतोत्साहित करना। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, things we make and do in EVS curriculum is a. EVS पाठ्यक्रम में चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं एक है। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, थीम। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, which is oblique are strategies for sensitizing the students on the issues of protection of animals. जो कि जानवरों के संरक्षण के मुद्दों, मुद्दे पर छात्रों को संवेदनशील बनाने की रणनीति है। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए, सी और डी। कहानियाँ और आख्यान या कथाएँ, कॉमिक स्ट्रिप्स और कविताएँ। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, the objective of conducting activities in EVS classes is to. EVS कक्षाओं में गतिविधियों के संचालन का उद्देश्य है। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी और सी। छात्रों को अन्वेषण और अवलोकन करने के अवसर प्रदान करते हैं। छात्रों के मनोप्रेरणा कौशल का विकास करना, छात्रों की सौंदर्य संबंधी संवेदनशीलता का विकास करना। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, students question are important indicators of their EVS learning because. छात्रों के प्रश्न उनके ईवीएस सीखने के महत्वपूर्ण संकेतक हैं क्योंकि। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए, बी और सी। प्रश्न छात्रों के ज्ञान का आकलन करने में मदद करते हैं। प्रश्न छात्रों को स्वयं को अभिव्यक्त करने का अवसर प्रदान करते हैं। यह उनकी सीखने की जिज्ञासा को दर्शाता है। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, I student of EVS analyse the problem given by his teacher analyse is a dash. EVS का एक छात्र अपने शिक्षक द्वारा दी गई समस्या का विश्लेषण करता है। विश्लेषण का विश्लेषण एक डैश है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए और बी। प्रक्रिया कौशल, संज्ञानात्मक प्रक्रिया, प्रोसेस स्किल, कॉग्निटिव प्रोसेस।
आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following can also be a good resource of EVS learning other than text book and teachers. निम्नलिखित में से कौन पाठ्य पुस्तकों और शिक्षकों के अलावा ईवीएस सीखने का एक अच्छा संसाधन भी हो सकता है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए एंड बी ओनली, अखबार, समुदाय के सदस्य, newspaper, members of the community. आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following issues will be discussed in the EVS class. EVS कक्षा में निम्नलिखित में से किस मुद्दों, मुद्दे पर चर्चा की जाएगी? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, बी और सी, पेट्रोल की कीमतें, जानवरों की सुरक्षा, जल संकट। आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, which of the following can be the indicator of social skills of assessment in EVS. निम्नलिखित में से कौन ईवीएस में आकलन के लिए सामाजिक कौशल का संकेतक हो सकता है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, साझा करना और एक साथ काम करना, शेयरिंग एंड वर्किंग टुगेदर। आपका ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन आया था, categorising the animals based on their colours above the lines indicates. जानवरों को उनके रंग के आधार पर वर्गीकृत करना है, रेखा के ऊपर डैश इंगित है। तो आपका ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सीखने का उद्देश्य। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक द्वारा अवलोकन के माध्यम से ईवीएस के छात्रों का मूल्यांकन उनके प्रश्न पूछकर चित्र बनाने में उनकी भागीदारी और चर्चा में भाग लेने के बाद इकाई परीक्षण से पता चलता है कि उनके, तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, शिक्षक स्कूल आधारित मूल्यांकन का उपयोग कर रहा है, teacher is using school based assessment. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज हम 28 दिसंबर Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस ईवीएस के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन डायरेक्शन बेस्ड आया था। एक मरीज का घर एक्स में है और जिस अस्पताल में उसका इलाज चल रहा है वह वाई में है। मरीज के घर से अस्पताल तक की कोई सीधी गली नहीं है, इसलिए रोगी पहले ए में जाता है जो एक्स के पूर्व में 800 मीटर की दूरी पर है, फिर बी पर जाता है जो ए के दक्षिण में 600 मीटर है, फिर सी में जाता है जो बी के पश्चिम में 150 मीटर है और अंत में वाई पर अस्पताल पहुंचता है जो कि 100 मीटर है। सी के उत्तर में अस्पताल के संबंध में रोगी के घर की दिशा है। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, नॉर्थ वेस्ट।
आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, वह पक्षी जो झटके से अपनी गर्दन को आगे पीछे कर सकता है वह है। तो आपका सेकंड ऑप्शन मैना सही हो जाएगा।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, the bird which can rotate its neck backward to a large extent is. वह पक्षी जो अपनी गर्दन को काफ़ी हद तक पीछे की ओर घुमा सकता है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन थर्ड आपका सही हो जाएगा, उल्लू। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, दृष्टिबाधित व्यक्ति ब्रेल लिपि का प्रयोग करते हैं। इस प्रकार की लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदुओं की एक पंक्ति बनाई जाती है। इन उभरे हुए बिंदुओं के कारण दृष्टिबाधित व्यक्ति उन पर उंगलियां चलाकर पढ़ सकते हैं। यह स्क्रिप्ट पर आधारित है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, छः अंक, सिक्स पॉइंट्स। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, हमारे देश में एक ऐसा राज्य है जहां ग्रामीण इलाकों में भारी बारिश के कारण घरों में घरों को ज़मीन से लगभग तीन से तीन दशमलव पाँच मीटर ऊपर बनाया जाता है, क्योंकि ये बांस के खंभों का उपयोग करके बनाए जाते हैं। घरों के अंदरूनी हिस्से लकड़ी के बने होते हैं। यह राज्य है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा कि ऐसे घर जो होते हैं आसाम के हैं। आपका सिक्स क्वेश्चन आया था, the state in which the Jim Corbett National Park is located. जिस राज्य में Jim Jim Corbett National Park स्थित है वह है उत्तराखंड। इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, तीन अलग अलग जगहों के घरों के विवरण पर पूरी तरह से अलग अलग जलवायु पर विचार करें, मकानों का सही विवरण है। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए और सी। लेह में मकान पत्थरों से बने हैं, दो मंजिल हैं, दो मंजिल हैं। जानवरों के लिए भूतल और आवश्यक चीज़ों के भंडारण के लिए लकड़ी के फर्श, सपाट छतें हैं। राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्रों में लोग कंटीली झाड़ियों की छतों वाले मिट्टी के घर में रहते हैं। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित जीवों पर विचार करें और उससे चुने जो दूसरों से अलग हैं। तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, कौआ, क्रो।
आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, consider the following statements about elephants, the correct statements are. तो इसमें हाथियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, सही कथन है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सी और डी। एक वयस्क हाथी एक दिन में सौ किलो से अधिक पत्ते और टहनियाँ खा सकता है। हाथी के झुंड में सबसे बड़ी मादा हाथी सब कुछ तय करती है। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, on the map of India if you draw a straight line from Kolkata to Chandigarh then the direction of Chandigarh with respect to Kolkata would be. Bharat के मानचित्र पर यदि आप कोलकाता से कोलकाता से तक का एक सीधी रेखा खींचते हैं चंडीगढ़, तो कोलकाता के संबंध में चंडीगढ़ की दिशा होगी। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, नॉर्थ वेस्ट। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, select from the following the correct sequence of growing the onion crops. निम्नलिखित में से प्याज की फसल उगाने का सही क्रम है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, D A B E C. मिट्टी को ढीला करने के लिए खुदाई, बीज बोना, निराई करना, उसके बाद प्याज को तोड़ना, उसके बाद प्याज के ऊपर से सूखे पत्ते को काटना। आपका फोर्टीन क्वेश्चन आया था, the characteristic features not found in desert oak trees is. रेगिस्तानी ओक के पेड़ में नहीं पाए जाने वाले विशिष्ट लक्षण हैं। तो आपका फोर्टीन ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बड़ी और असंख्य पत्तियां होना, have large and numerous leaves. आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, neighbouring states of Tamil Nadu are. Tamil Nadu के पड़ोसी राज्य हैं। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक। आपका सिक्सटीन क्वेश्चन आया था, मोहन कक्षा में बताता है कि उसके पिता कुल्हड़ बनाते हैं। आप छात्रों को चीज़ें जो हम बनाते और करते हैं विषय के तहत चाय पीने के लिए कुल्हड़ बनाना सिखाते सिखाना चाहते हैं। तो आपका सिक्सटीन का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सामुदायिक संसाधन, कम्युनिटी रिसोर्सेज। आपका सेवनटीन क्वेश्चन आया था, which of the following statements is the best description of science. निम्नलिखित में से कौन सा कथन विज्ञान का सबसे अच्छा वर्णन है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विज्ञान ज्ञान का इकाई है और इसे बनाने की प्रक्रिया है। Science is body of knowledge and process of constructing it. आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, as per national curriculum framework 2005 which of the following statement describes EVS learning. राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन ईवीएस सीखने का वर्णन करता है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, डी, ए और बी।
शिक्षार्थियों द्वारा ज्ञान का सक्रिय निर्माण, पर्यावरण से ज्ञान और कौशल का अधिग्रहण, शिक्षार्थियों के बीच विचारों और कौशलों का आदान प्रदान। आपका नाइनटीन क्वेश्चन आया था, which of the following statements best describes EVS at primary level. निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर ईवीएस का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो आपका नाइनटीन का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बच्चे के पर्यावरण से जुड़ा एक विषय। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस कक्षा में रीता अपने शिक्षक से पूछती है कि उससे मेहमानों के लिए चाय बनाने की अपेक्षा क्यों की जाती है, जबकि उसके भाई से ऐसा करने की अपेक्षा नहीं की जाती। क्या यह ईवीएस से जुड़ा मामला है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। हाँ, क्योंकि यह समानता और गैर भेदभाव से संबंधित है। Yes, since it is related to equality and non discrimination. आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, the most appropriate activity to teach water conservation will be asking students to. जल संरक्षण सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त गतिविधि विद्यार्थियों से निम्नलिखित करने के लिए कह रही होगी। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। वे और उनके परिवार के सदस्य पानी का उपयोग कैसे करते हैं, इसका एक जल बजट तैयार करें। Prepare a water budget of how they and their family members use water. आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, रात में जंगल की शैक्षिक यात्रा के दौरान कक्षा तीसरी का एक छात्र एक कीट द्वारा बनाई गई चीड़ची आवाज़ की ओर आपका ध्यान आकर्षित करता है और पूछता है, यह क्या है? एक अन्य छात्र ने उत्तर दिया, यह टिमटिमाते तारों की आवाज़ है। एक ईवीएस शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। अन्य विद्यार्थियों को अपने उत्तर साझा करने दें। Allow other students to share their responses. आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, the result of the experiment suggested in the chapter of EVS book. EVS पुस्तक के अध्याय में सुझाए गए प्रयोगों के परिणाम हैं। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि छात्रों को अवलोकन करना चाहिए और निष्कर्ष निकालना चाहिए। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, आपके स्कूल का माली स्कूल के बगीचे से सूखे पत्तों को इकट्ठा करता है और उन्हें जला देता है। आपके एक छात्र ने आपसे इसकी शिकायत की है, आप क्या करेंगे? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। छात्रों से कहें कि वे सूखे पत्तों को इकट्ठा करने में माली की मदद करें और उन्हें खाद बनाने में मदद करें। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following are essential elements of cooperative learning. निम्नलिखित में से कौन सहकारी अधिगम के आवश्यक तत्व हैं? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सी एंड डी। छात्र समूह में दूसरों के साथ सकारात्मक रूप से प्रतिस्पर्धा करते हैं। छात्र समूहों में एक दूसरे का समर्थन करते हैं। Student compete positively with others in groups. Students support each other in groups.
आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस कक्षा में शिक्षक ने सभी छात्रों से जवाब देने के लिए कहा कि कपड़े कैसे धोए जाते हैं। छात्रों ने उत्तर दिया कि वे देखते हैं कि उनकी माँ कपड़े धोने के लिए कई तरह के तरीकों का इस्तेमाल करती हैं, जैसे साबुन लगाना, पत्थर पर कपड़े पीटना, पैडल से पीटना, ब्रश से या वॉशिंग मशीन से स्क्रब करना। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सबसे अच्छा बताता है कि शिक्षक ने यह चर्चा क्यों की? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बी, सी और डी। छात्रों को घरेलू अनुभवों पर चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए कपड़े कैसे धोए जा सकते हैं इसका एक विविध संदर्भ प्रदान करने के लिए, उन्हें कपड़े साफ करने की प्रक्रिया सिखाने के लिए। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following statement describe the role of teacher in constructivist classroom. निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक रचनावादी कक्षा में शिक्षक की भूमिका का वर्णन करता है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बी एंड डी। छात्रों को ज्ञान के निर्माण के लिए प्रोत्साहित करें, छात्रों को समझाने के लिए प्रोत्साहित करें। आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, choose the suitable alternative for the statement environment studies is dash subject. कथन के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। पर्यावरण अध्ययन डैश विषय है, तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, एकीकृत, इंटीग्रेटेड। आपका ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक विभिन्न प्रकार के घोंसलों पर चर्चा कर रहा है। वह छात्रों से पूछती है कि उन्होंने किस प्रकार के घोंसलों का अवलोकन किया होगा। एक छात्र ने उत्तर दिया कि कुछ दिन पहले उनकी बालकनी में एक गौरैया ने घोंसला बनाया, लेकिन उसकी माँ ने यह कहते हुए उसे हटा दिया कि टहनियाँ और पक्षियों के मल से बालकनी गंदी हो रही है। शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। छात्रों और अभिभावकों के लिए कार्यशाला आयोजित करें और समझाएं कि पक्षियों के घोंसले को नष्ट क्यों नहीं किया जाना चाहिए। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के बारे में पढ़ाते हुए आपने छात्रों से कहा कि हमें लाल बत्ती के दौरान चौराहे पर वाहनों को बंद कर देना चाहिए। अगले दिन आपका एक छात्र कहता है कि उसके पिता ने इसका पालन नहीं किया। उस छात्र के पिता द्वारा क्या उपेक्षा की जा रही है? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सी एंड डी। पर्यावरण के लिए चिंता, ईंधन का विवेकपूर्ण उपयोग। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और thank you for watching the video. Please subscribe this YouTube channel. Thank you very much.